आज के विडियो में हम आपको बॉलिवूट के उन एक्ट्रेसेस के बारे में बताएंगे जो 2021 में प्रेगनेंट हुई है वरुन अपनी लॉंग टाइम गर्ण्फरेंड नताशा दलाल के साथ 24 जैनुवरी 2021 में शादी की थी अब ये खबर है कि नताशा दलाल प्रेगनेंट है और वो दोनों जैनुवरी या फेबरॉरी में अपनी बेबी का विलकम करेगा खबर आई है दिपीका पादू कॉन प्रेगनेंट है लेकिन वो इस बात को अभी फैंस के साथ शेर नहीं करना चाहती लेकिन कुछ दिन बाद रनवीर और दीपी का ओफिशियली एनाउंसमेंट करेंगे अभिशेख और अशोरिया सेकेंड बेबी का वेलकम करने जा रहे है अशोरिया काफी समय से अपनी पेगनेंसी को लेका लाइम लाइट में बनी हुई है लेकिन अब वो दोनों ओफिशियली इस बाद का एनाउंसमेंट कर दिया है सोनम कपूर 8 में 2018 पे अपनी लॉंग टाइम बॉइफ्रेंड और बिजनेसमेन आनद आहुजा से शादी की थी अब वो दोनों लंडन में एक साथ रहता है वो दोनों बनने जा रहे हैं माता पिता ओफिशियल एकाउंट के थुरू उन्होंने खुद इस बाद का एनाउंसमेंट किया है फिलहाल नेहा कककर अभी इस बाद को लोगों के साथ शेयर करना नहीं चाह रही है लेकिन सही वक्त आने पर रोहन प्रीत और नेहा कककर इस गुड नियूस का एनाउंसमेंट करेगा जबसे इन्होंने राहुल बैद्दा के साथ शादी की है तबसे वो सुर्खिया बटो रही है और खबर आई है 2022 में ये कपिल भी अपनी बेबी का विलकम करेगा नमबर सेवेन प्रियांका चोप्रा प्रियांका चोप्रा की प्रेगनेंसी का खबर सब को पता है उन्होंने खुद लाइफ शो में इस बात का एनाउंसमेंट की थी आपको इन में से कौन सी कपिल सबसे अच्छा लगता है कॉमेंस में जरूर बताइए वीडियो अच्छा लगा तो लाइक शेयर कीजिए और ऐसे ही अपडेट्स और पाने के लिए हमारे चैनल को सबस्क्राइब कीजिए